Hello guys, this is Nikhil. आपको पता है कि मैंने बोला था आपको Polity का पूरा सेशन कंप्लीट करवाऊंगा, तो उसी को आगे बढ़ाते हुए मैं इस सेशन का छठा वीडियोस, यानी इससे पहले मैंने पांच वीडियोस ऑलरेडी अपलोड कर रखा है। यदि आपने उसे नहीं देखा है तो ऑब्वियसली आपको उसे देखना चाहिए, क्योंकि मैं उसे ऑडियो वर्सेस वीडियो फॉर्मेट में भी आपको समझा के रखा है। तो आइए आज मैं आपके सामने प्रेजेंट करने जा रहा हूँ बहुत ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट वीडियोस, जिसे हम लोग कहते हैं प्रस्तावना, उद्देशिका। तो ये जो है यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चंस बन के आते हैं एग्जामिनेशन में डायरेक्ट वे में। तो आइए इस सीरीज को आगे बढ़ाते हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो किसने इसे प्रेजेंट किया था, तो जवाहरलाल नेहरू के द्वारा इसे प्रेजेंट किया गया था। और प्रस्तुतकरण किसके द्वारा किया गया था, जवाहरलाल नेहरू के द्वारा किया गया था। और इसे कहाँ से अडॉप्ट किया गया था, तो अमेरिका के अमेरिका से अडॉप्ट किया गया था, मतलब कि वहाँ से ग्रहण किया गया था प्रस्तावना के विचारों को। और दूसरा कि इसकी भाषा को जो है ऑस्ट्रेलिया से लिया गया था, ठीक है। तो अगर बात करें हम इसकी शुरुआत की, तो ये शुरुआत होते हैं हम भारत के लोग से, और इसका जो अंत होता है छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंगीकृत करते हैं, ठीक है। तो और इसका जो इसे मतलब इसमें एक मेजर संशोधन हुआ था, जो बयालीसवां संशोधन था 1976 में, ठीक है। तो ये सारी बातों को आपको ध्यान रखनी चाहिए। इसमें क्या-क्या शब्द जोड़े गए थे, तो इसमें जोड़े गए थे समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और राष्ट्र की अखंडता शब्द को जोड़े गए थे। I hope कि यहाँ तक आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। और ये जो है इससे और भी बहुत सारी बातों को मैं आपको एक एक करके समझाने जा रहा हूँ, अंत तक वीडियो के बने रहिएगा। तो अगला जो पॉइंट हम बता रहे हैं वो प्रस्तावना के तीन मुख्य स्तंभ है। क्या, तो यह कहाँ, मतलब कहने का मतलब है संविधान के स्रोत। तो स्रोत क्या है, तो मेनली आपको यह पता होना चाहिए कि यहाँ का स्रोत क्या है, तो भारत के लोग हैं और जनता इसके मुख्य स्रोत हैं, यानी कि उन्हीं के लिए यह प्रस्तावना का निर्माण यानी सृजन किया गया है। अगला जो है स्वरूप। स्वरूप की अगर हम बात करें तो उसमें जो मुख्य रूप से बातें आती हैं वो है संपूर्ण प्रभु संपन्न संपन्न आंतरिक एवं बाह्य निर्णय में स्वतंत्रता के लिए इसे लिया गया है, ठीक है। अगला जो इसकी मुख्य बातों को और आगे बढ़ाएं तो इसमें कितने तरह की जो है समानता, जैसे कि यहाँ सामाजिक समा, समाजवादी होनी चाहिए समानता, पंथ निरपेक्ष यानी धर्मनिरपेक्ष होनी चाहिए, लोकतंत्रात्मक होनी चाहिए, और जो है गण गणतंत्र और गणराज, ये सारी बातों को बताया गया है। गणतंत्र या गणराज मतलब क्या हो गया, वैसा शासन जिसमें वास्तविक शासक वंशानुगत हो, वंशानुगत ना हो, यानी कि वंश के अनुसार ना हो। इसमें आपको पता है लोकतांत्रिक है, यहाँ लोगों के द्वारा चुना जाता है हर बार सरकार को। तो और दूसरा अगर उद्देश्य उद्देश्य का बात करें तो इसमें न्याय जो है मुख्य रूप से तीन तरह के हैं, सामाजिक न्याय, आर्थिक न्याय एवं राजनीतिक न्याय। इसे प्रदर्शित किया गया है। और दूसरा क्या है, इसमें स्वतंत्रता, समता, व्यक्ति की गरिमा आदि को भी ध्यान में रखा गया है। और क्या है, जैसे भारतीय जनता को गरिमापूर्ण जीवन जीने का अधिकार है, उसे प्रस्तावना के माध्यम से प्रदर्शित किया गया है। राष्ट्र के एकता एवं अखंडता एवं बंधुता को भी यहाँ प्रदर्शित किया गया है। तो I hope कि यहाँ तक आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो इसमें कुछ खास बातें और भी हैं जिसे महत्वपूर्ण तथ्य के माध्यम से मैं आपके सामने प्रदर्शित कर रहे हैं। तो पहला जो पॉइंट है हमारा वो है संविधान की प्रस्तावना को संविधान का कुंजी भी कहा जाता है, ठीक है, कुंजी कहा जाता है। और दूसरा जो पॉइंट है, प्रस्तावना संविधान का आरंभ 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 और आंतरिक अंक होते हैं। मतलब कहने का मतलब है जैसे प्रस्तावना संविधान का आरंभिक अंक होते हुए भी कानूनी तौर पर उसका भाग नहीं माना जाता है। इसे सिर्फ ये संविधान का भाग है और इसे आरंभिक भाग है और इसे जो है मुख्य रूप से कहा जाता है कि ये ये सारी बातें आदमी के लिए इम्पोर्टेंट है, ठीक है। और दूसरा अगर मैं बात करूं कि बेरूबारी यूनियन वाद हुआ था 1960 में, उसमें सर्वोच्च न्यायालय ने यह निर्णय लिया था कि संवैधानिक संविधान का जो भाषा है संदिग्ध होना चाहिए। क्यों? क्योंकि वहाँ वह जो है प्रस्तावना विधिक निर्वाचन में सहायक होता है। अगर संदिग्ध होगा तो वह प्रस्तावना विधिक निर्वाचन में सहायक होगा। और ये निर्णय कब लिया गया था? तो वो लिया गया था बेरूबारी यूनियन वाद 1960 में लिया गया था। अगला जो पॉइंट है, केशवानंद भारती जो वाद हुआ था उसमें सर्वोच्च न्यायालय ने मूल ढांचा के सिद्धांत दिया था, जिसमें प्रस्तावना के मूल ढांचे के सिद्धांत को माना गया था और कहा था कि मूल्य जो सिद्धांत है उसको नहीं बदला जा सकता है, परंतु उस मूल सिद्धांत की स्ट्रांगनेस को बढ़ाने के लिए हम कुछ बेहतर कदम को ले सकते हैं। कहने का मतलब है यहाँ पे जो मैंने अगले पॉइंट में आ, मैंने ऑलरेडी दर्शा रखा है कि सर्वोच्च मतलब कहने का मतलब है संविधान संसद जो का माना कि संविधान के मूल्य ढांचा में नकारात्मक संशोधन नहीं किया जा सकता है। और स्पष्टतः संसद वैसी संशोधन कर सकती है जैसे जिसमें मूल ढांचा की मजबूती निहित हो, ठीक है। अगला पॉइंट है भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में संविधान को सर्वोच्च माना गया है, यानी संविधान को सर्वोच्च माना गया है, यह प्रस्तावना के माध्यम से प्रदर्शित किया जाता है। अगला जो पॉइंट है भारत के भारत के संविधान संविधान की प्रस्तावना में तीन तरह की न्याय की बात की गई है, सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक, जो कि मैं पूर्व में बता दिया। और पांच प्रकार की स्वतंत्रता की बात की गई है, जिसमें विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म एवं उपासना की बात की गई है। दो प्रकार की समानता की बात की गई है, जिसमें कि प्रतिष्ठा एवं अवसर का उल्लेख किया गया है। तो ये सारी बातें इंपॉर्टेंट है, जो कि आपके लिए इम्पोर्टेंट मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो I hope कि यहाँ तक आपकी, आपको सारी बातें प्रस्तावना से रिलेटेड समझ में आ गया होगा। तो अगर अच्छे से मैं समझा पाया हूँ तो आपका भी दायित्व बनता है कि इस वीडियो को शेयर कीजिए और अधिक से अधिक लोगों तक पहुँचाने में मेरी मदद कीजिए। और फ्रेंड, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि पॉलिटी के सेशन को पूर्णतः आप कंप्लीट कर सको और अनेक प्रकार के जो मैं मुख्य रूप से जो डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक पे वीडियो बनाता हूँ, जैसे केंद्रीकरण विकेंद्रीकरण पे मैंने बनाया, आपका काफ़ी प्यार मिला उसमें। और दूसरा मुद्रा स्फीति एवं अपस्फीति का मैंने वीडियो कल ही डाला है। तो इस तरह की बातों को अगर आप अच्छे तरह से जानना चाहते हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा दबा देना। Okay, thanks for watching. Okay.